सब्सक्राइब कीजिए Smartphonekey चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों यदि आप Indian railway reservation ticket के बारे में यदि आप जानकारी जानना चाहते हैं तो अभी की वीडियो में यही जानकारी आपको देने वाला हूं कि इसमें क्या-क्या जानकारी दे रखी होती है। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पीएनआर नंबर, यहाँ पे जो है पीएनआर नंबर की जानकारी दी होती है। इस पीएनआर नंबर के ज़रिए यदि आपको वेटिंग टिकट या आरएसी मिलती है तो आप पता कर सकते हैं कि आपको सीट अवेलेबल हुआ है या नहीं हुआ, हुआ है तो कौन से कोच में हुआ है और उसका सीट नंबर क्या है। यहाँ पर आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं ट्रेन नंबर, आप कौन से ट्रेन में ट्रैवल करने वाले हैं उस ट्रेन का ट्रेन नंबर क्या है, तो ये उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। डेट, आप किस दिन ट्रैवल करने वाले हैं उस दिन की तारीख यहाँ लिखी होती है। किलोमीटर, कितने किलोमीटर का सफ़र है उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। इसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एडल्ट, इस टिकट के ज़रिए कितने लोग ट्रैवल कर रहे हैं उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। यहाँ पे आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं चाइल्ड, इस टिकट के ज़रिए कितने चाइल्ड यानी कितने बच्चे ट्रैवल कर रहे हैं उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। इंक्वायरी नंबर 139, यदि आपको रेलवे संबंधी कोई भी जानकारी चाहिए तो 139 पे आप कॉल करके पूछ सकते हैं। टिकट नंबर, यहाँ पे जो है टिकट नंबर की जानकारी दी होती है। इसके बाद आप जिस ट्रेन के ज़रिए ट्रैवल करने वाले हैं उस ट्रेन का नेम क्या है उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। फिर आपने कौन सी श्रेणी का टिकट ले रखा है, यानी कि स्लीपर हो गया या एसी हो गया। इसके बाद आप इधर आएंगे तो आप किस स्टेशन से ट्रेन के लिए बैठने वाले हैं और किस स्टेशन पे उतरने वाले हैं उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। टिकट बुक करते समय यदि आपको सीट अवेलेबल हुई होती है तो उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। जैसे कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं कोच, आपको कौन से कोच में सीट मिली है उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। फिर सीट, सीट नंबर क्या है उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। फिर यहाँ पे बर्थ की जानकारी दे रखी होती है, यदि आपको लोअर बर्थ मिली है, मिडल बर्थ मिली है, अपर बर्थ मिली है। यदि आपको सीट अवेलेबल नहीं हुई है, यदि आपको आर ए सी वेटिंग आई होती है तो आर ए सी आपको कितनी मिली है, वेटिंग कितनी मिली है उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। फिर इसके बाद आपको इस टिकट के पाने के लिए आपने कितने पैसे दिए थे तो उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं कुल नकद, टोटल कैश, आपने कितना कैश पे किया है इस टिकट को पाने के लिए उसकी जानकारी यहाँ दे रखी होती है। इसके बाद यहाँ पर जो है ट्रेन का डिपार्चर टाइम, अराइवल टाइम, आपने टिकट कब बुक की थी, किस स्टेशन से बुक की थी, कितने बजे बुक की थी, उसकी जानकारी जो है यहाँ दे रखी होती है।
आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि Indian railway reservation ticket में क्या-क्या जानकारी दे रखी होती है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो जानकारी दी है आपको आई होगी पसंद। वीडियो आई हो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।